हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूँ निधी और पॉजिटीव आशा में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो क्या आपको भी होटल स्टाइल, क्रंची, मंची, पटेटो, ग्रिल सैंड्विचेज बहुत पसंद है मुझे भी बहुत पसंद है और बच्चों की तो ये फेवरिट होती है तो चलिए आईए इससे देखते हैं कि बनाते कैसे हैं सिंपल सी रेसिपी है, बहुत आसान है, बहुत टेस्टी है, बहुत हिल्दी है तो चलिए शुरू करते हैं मेरे स्टाइल में मेरे साथ यहां पर मैं ले रही हूँ चार मीडियम साइज के आलू जिसे मैंने उबाल कर मैश कर लिया है इसके बाद हम इसमें एड करेंगे चॉप्ट ग्रीन चिलीज, हरी मिर्च छोटे छोटे टुकडो में कटी हुई आप चाहे तो इसे अवार्ड भी कर सकते हैं इसके बाद हम इसमें आड करेंगे एक चमच कुटी हुई अद्रक थोड़ी सी कटे हरे धनी के पत्ते अब आती है मसालों की बारी एक चमच धन्या पाउडर, आधा चमच जीरा पाउडर आधी चमच हल्दी पाउडर, आधी चमच लाल मिर्च पाउडर एक चमच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी अजवाईन लगबख आधी चमच जिसे मैंने मसल कर इसमें डाल दिया है नमक आप स्वाद के अनुसार एड़ कर सकते हैं यहाँ पर मैं दो चमच नमक ले रही हूँ, दो चोटे चमच इसके बाद इसे अच्छी तरह से हम मिला लेंगे ताकि सारे मसाले, नमक और आलू एक दूसरे के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं देखिए बिल्कुल इस तरह से, अब मसाला हमारा तयार हो चुका है इसके बाद मैं ले रही हूँ दो ब्रेट के स्लाइसेज की है आलू की, उसे मैं अच्छी तरह से इस पर स्प्रेड कर लूँगी, बिल्कुल इस तरह से दूसरे ब्रेट पर भी मैं दोनों तरफ बटर अच्छी तरह से लगा लूँगी और इस पर भी मैं आलू की स्टफिंग अच्छे से स्प्रेड कर दूँगी इसके बाद हम इसके ऊपर बटर और ब्रेड की वापस एक स्लाइस इस पर एड़ कर देंगे आप यहाँ पर देख रहे हैं मैं भर-भर के बटर लगा रही हूँ अब ग्रिल सैंविच है तो बटर तो बनता है ना इसके बाद मैं सैंविचेस को सैंविच मेकर में रख दूँगी और इसे आन कर दूँगी थोड़ी देर के बद हम चेक करेंगे कि हमारा सैंविच रिडी हुआ या नहीं यह लीजिए यह बिलकुल तयार है यम्मी यम्मी इसके बाद हम इसे निकाल लेंगे मगर थोड़ी साफधानी के साथ क्योंकि ये बहुत गरम है ये लीजिए ये आ गया ये बाहर और अब हम इसकी करेंगे प्लेटिंग प्लेटिंग करने से पहले हम इसे दो हिस्सों में काट लेंगे इस तरीके से येस यहाँ पर मैं आपको दो तरीके से प्लेटिंग दिखाऊँगी जैसे आपके बच्चों को अच्छा लगे आप कर सकते हैं पहली इस तरीके से या इस तरीके से तो लीजिए हमारे होटल स्टाइल क्रंची मंची वेरी टेस्टी वेरी हल्दी ग्रिल पटेटो सैंविचेज विदाउट अनियन रेडी है खाने के लिए और खिलाने के लिए इंजॉई कीजिए तो फ्रेंज देखा आपने इसे बनाना कितना आसान है कितनी सिंपल सी और इजी रेसिपी है आप इसे ब्रेकफास्ट में या बच्चों के टिफिन में भी दे सकते हैं उमीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी बहुत पसंद आई आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक एंड शेयर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिलकुल भी मत भूलिए तब ही तो आपको मेरी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी सबसे पहले तब तक के लिए स्टे पॉजिटिव, बी हेल्दी, नमशकार